अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English literature पर वेलकम कहती हूँ। आज की इस वीडियो में हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is future continuous tense interrogative with examples cover करने वाले हैं हम लोग इस वीडियो के अंदर। प्रीवियसली हम लोगों ने सिंपल को भी कवर कर लिया एंड नेक्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने नेगेटिव को भी कवर कर लिया था। और इसके अलावा हम लोगों ने प्रेजेंट टेंस से लेके फ्यूचर तक जितने भी टेंस थे उनको ओवरऑल कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने उनके लेक्चर्स नहीं सुने, मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप उनके लेक्चर्स सुन लें और लेक्चर्स जो है वो सीक्वेंस के साथ सुनेंगे, क्योंकि मैंने हर वीडियो के अंदर कोई ना कोई इंपॉर्टेंट टिप्स एंड पॉइंट्स बताए हैं जो आपके लिए टेंस सीखने में बहुत हेल्पफुल रहेंगे और आपकी राइटिंग स्किल्स को भी स्ट्रॉन्ग कर देंगे। और उन लेक्चर्स को सुन के आपको टेंस के ऊपर भी ग्रिप हो जाएगी, प्लस आपको ग्रामर पर भी काफ़ी अच्छे से कमांड हो जाएगा। ठीक है, तो लेक्चर्स नहीं सुने, अगेन एंड अगेन मैं रिकमेंड कर रही हूँ आपको बार बार कि वो सुन लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो आज का लेक्चर हमारा अबाउट इंटरोगेटिव विद एग्जांपल्स। तो इंटरोगेटिव का मतलब क्या होता है? To interrogate something, to ask something means question करना। ठीक है, तो हम लोग इस सेंटेंस के अंदर, इस टेंस के अंदर क्वेश्चन करते हैं। और क्वेश्चन किसके बारे में होगा? क्वेश्चन होगा फ्यूचर में, Future Continuous Tense में। और Future Continuous मैंने आपको बताया था कि फ्यूचर के अंदर एक ऐसा पॉइंट होगा जिसके अंदर काम जो है वो कंटिन्यू हो, उसको हम लोग Future Continuous Tense कहते हैं। और इस किस्म के टेंस के अंदर जहाँ पे इंटरोगेटिव का वर्ड लग जाए, हम लोग फ्यूचर के बारे में क्वेश्चन कर रहे होते हैं कि क्या वो खाना खा रही होगी, क्या वो शाम को सो रही होगी। ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमारे पास क्या का वर्ड लग जाता है उर्दू हिंदी के अंदर, और फिर उसके बाद एंड पे रहा होगा, रही होगी, इस तरह के वर्ड्स आ जाते हैं। और सम टाइम हमारे पास जो इंटरोगेटिव है वो इंटरोगेटिव नेगेटिव की फॉर्म में भी आता है, यानी एक तरफ क्या भी लग गया और साथ ही उसी सेंटेंस के अंदर नहीं भी लग गया। क्या वो खाना नहीं खा रही होगी, क्या वो किताब नहीं पढ़ रही होगी। ठीक है, इस तरह के वर्ड्स भी आ जाते हैं, सेंटेंस भी आ जाते हैं। और जब हमारे पास क्या वो किताब नहीं पढ़ रही होगी, इस तरह का सेंटेंस आता है, उसको हम कहते हैं इंटरोगेटिव नेगेटिव। क्या कहते हैं? इंटरोगेटिव नेगेटिव टेंस कहते हैं उसको हम। और अगेन वही बात कि जो फर्स्ट पर्सन होता है, हम फर्स्ट पर्सन के अंदर शेल लगाते हैं। हमारी मर्ज़ी हम शेल लगा लें या विल लगा लें, both are accurate. Old English के अंदर शेल लगाया जाता था, लेकिन न्यू इंग्लिश के अंदर जो मॉडर्न इंग्लिश है, प्रेजेंट टाइम की इंग्लिश है, वहाँ पे हर पर्सन के साथ ही विल लगाया जाता है। ठीक है, यानी कि हम लोग I will भी लिख सकते हैं, आई शैल भी लिख सकते हैं, वी विल भी लिख सकते हैं, वी शैल भी लिख सकते हैं, बाकी सबके साथ विल ही लगना है। और फर्स्ट पर्सन में आई और वी इंक्लूड होते हैं। ठीक हो गया, तो ये बातें आपको समझ आ चुकी होंगी। अब हम स्ट्रक्चर देखते हैं जी। स्ट्रक्चर में क्या है हमारे पास, दोनों मैंने डिस्कस कर दिए यहाँ पे, इंटरोगेटिव नेगेटिव का स्ट्रक्चर हो या इंटरोगेटिव का स्ट्रक्चर हो। अगर हमारे पास इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है, यानी कि क्या वो खत नहीं लिख रही होगी, ठीक है, ये सेंटेंस है हमारे पास। तो हमारे पास पहले आता है जी एक्सिलरी वर्ब विल, यहाँ पे उसके बाद सब्जेक्ट, फिर हम लगाते हैं नोट, यानी कि सब्जेक्ट के बाद नोट पुट करना है, पहले नहीं। फिर हम लोगों ने अगेन एक्सिलरी वर्ब बी का यूज़ करना है, फिर मेन वर्ब हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ऑब्जेक्ट है एंड एंड पे क्वेश्चन मार्क है। ये बात आपने याद रखनी है कि क्वेश्चन मार्क लाजमी पुट करना है, क्वेश्चन मार्क नहीं पुट करने से जो इंटरोगेटिव सेंटेंस है वो पूरा का पूरा गलत हो जाता है, बेशक आपका स्ट्रक्चर सारा का सारा सही हो। जैसे कि यहाँ पे मेरे जितने भी सेंटेंस हैं, यहाँ पे मैंने कहीं पे भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया, तो क्या मेरे एक्यूरेट होंगे? बिल्कुल नहीं, सबके सब मेरे गलत हो जाएंगे। इसलिए हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पुट करना होगा। ये मैंने जानबूझ के यहाँ पे फुल स्टॉप लगाया था ताकि मैं आपको बता दूँ, ठीक है। तो अब है क्या वो, जैसा कि फर्स्ट स्ट्रक्चर हमारा पास, क्या वो खत नहीं लिख रही होगी, जिसको हम लोग नेगेटिव इंटरोगेटिव या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस भी कहते हैं। तो she will not be writing a letter, साथ में एंड पे क्वेश्चन मार्क, क्लियर। और अगर हमारे पास ये नेगेटिव वाले ना हो, सिंपल स्टेटमेंट हो, जैसे कि आ, क्या वो खत लिख रही होगी, तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम नोट नहीं लगाते, बाकी स्ट्रक्चर हमारा वही रहता है कि auxiliary verb will plus subject plus auxiliary verb be plus main verb, verb की first form plus I N G plus object and यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, क्लियर। ये होता है हमारा स्ट्रक्चर सेकंड वाले का, मतलब जिसमें सिर्फ और सिर्फ सवाल पूछा जाए, कोई भी नहीं का वर्ड या नोट का वर्ड ना ऐड किया जाए। जैसे कि देखें स्क्रीन पे, will they be smoking cigarette, क्या वो स्मोकिंग कर रहे होंगे, सिगरेट स्मोकिंग कर रहे होंगे। Will he be calling the doctor, क्या वो डॉक्टर को कॉल कर रहा होगा। Will he be calling a doctor, क्या वो एक डॉक्टर को कॉल कर रहा होगा। They will be having dinner at home, क्या वो घर में डिनर कर रहे होंगे। She will be laying on beach tomorrow, क्या वो बीच पे कल लेट रही होगी। Will I be waiting for you, क्या मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँगा। या फिर shall I be waiting for you, क्या मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने बताया था हम आई और वी के साथ शैल लगा सकते हैं, सेंटेंस गलत नहीं होगा। हम लोग विल भी लगा सकते हैं, सेंटेंस गलत नहीं होगा। ये सिर्फ और सिर्फ आई और वी के साथ यूज़ किए जाते हैं। और इन सब के एंड पे क्वेश्चन मार्क मस्ट पुट करने हैं। क्वेश्चन मार्क नहीं पुट करने से हमारी स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग काउंट होती है। क्लियर? तो I hope कि आपको जो present sorry future continuous tense के जो इंटरोगेटिव हैं वो भी क्लियर हो चुके होंगे और इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस है वो भी क्लियर हो चुके होंगे और Future Continuous Tense आपका ओवरऑल कवर हो चुका होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फ्यूचर परफेक्ट टेंस को कवर करने वाले हैं। Thank you for watching this thank you for watching this video. Video पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay tuned with.